संत महिमा। एक जंगल में एक संत अपनी कुटिया में रहते थे। एक शिकारी जब भी वहाँ से निकलता, संत को प्रणाम अवश्य करता था। एक दिन शिकारी संत से बोला कि बाबा, मैं तो मृग का शिकार करता हूँ, आप किसका शिकार करने जंगल में बैठे हैं? संत बोले, श्री कृष्ण का, और फूट फूट कर रोने लगे। शिकारी बोला, अरे बाबा, रोते क्यों हो? मुझे बताओ वो कैसा दिखता है, मैं पकड़ के लाऊंगा उसको। संत ने भगवान का वह मनोहारी स्वर्ण स्वरूप वर्णन कर दिया कि वो सांवला सलोना है, मोर पंख लगाता है, बांसुरी बजाता है। शिकारी बोला, बाबा, जब तक आपका शिकार पकड़ नहीं लाता पानी भी नहीं पीऊँगा। फिर वो एक जगह जाल बिछाकर बैठ गया। तीन दिन बीत गए। प्रतीक्षा करते करते दयालु ठाकुर को दया आ गई। वो भला दूर कहाँ है, बांसुरी बजाते आ गए और खुद ही जाल में फंस गए। शिकारी तो उनकी भुवन मोहिनी छवि के जाल में खुद फंस गया और एकटक श्याम सुंदर को निहारते हुए अश्रु बहाने लगा। जब कुछ चेतना हुई तो बाबा का स्मरण आया और जोर जोर से चिल्लाने लगा, शिकार मिल गया, शिकार मिल गया, शिकार मिल गया। और ठाकुर जी को की ओर देखकर बोला, अच्छा बच्चू, तीन दिन भूखा प्यासा रखा, अब मिले हो और मुझ पर जादू कर रहे हो। श्याम सुंदर उसके भोलेपन पर रीझे जा रहे थे एवं मंद मंद मुस्कान लिए उसे देखे जा रहे थे। शिकारी कृष्ण की ओर को शिकार की भांति अपने कंधे पे डालकर और संत के पास ले आया। बाबा, आपका शिकार लाया हूँ। बाबा ने जब यह दृश्य देखा तो क्या देखते हैं, शिकारी के कंधे पर श्री कृष्ण और जाल में से मुस्कुरा रहे हैं। संत के तो होश उड़ गए, शिकारी के चरणों में गिर पड़े। फिर ठाकुर जी से कातर वाणी में बोले, हे नाथ, मैंने बचपन से अब तक इतने प्रयत्न किए आपको अपना बनाने के लिए, घर बार छोड़ा, इतना भजन किया, आप नहीं मिले और इसे तीन दिन में ही मिल गए। भगवान बोले, इसका तुम्हारे प्रति निश्चल प्रेम व कहे हुए वचनों पर दृढ़ विश्वास से मैं रीझ गया और मुझसे इसके समीप आए बिना रहा नहीं गया। भगवान तो भक्तों के, संतों के अधीन ही होते हैं। जिस पर संतों की कृपा दृष्टि हो जाए उसे तत्काल अपनी सुखद शरण प्रदान करते हैं। शिकार तो शिकारी तो जानता भी नहीं था कि भगवान कौन है, पर संत को प्रतिदिन प्रणाम करता था। संत प्रणाम और दर्शन का फल ये है कि तीन दिन में ही ठाकुर मिल गए। यह होता है संत की संगति का परिणाम।